लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए स्वाद अनुसार और रेगूलर रेसिपी अपडेट के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए हलो, वेलकम तो स्वाद अनुसार वरत में आप आलू और साबुदाना खा खा के बोर हो चुके होंगे तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ एक डिफरेंट उपवास रेसिपी और वो है मखाने की खीर सबसे पहले हम अपनी गैस शुरू करते हैं और अब हम डालेंगे 2 टी स्पून घी हमारा पैन और घी अच्छे से गरम हो चुका है अब हम 2 कप मखाने इसमें डाल देते हैं इसे हम आस्ते आच पे रोस्ट करेंगे मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे 1 लिटर उबला हुआ दूट साथ साथ में दूट को चलाते रहेंगे ताके ये नीचे नहीं लग जाए हमें खीर को एक अच्छा उबाल देना है और फिर धीमी आँच पे इसे 5-7 मिनिट तक पकाना है तब तक हमारे मखाने भी अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे खीर को एक अच्छा उबाल आ चुका है और अब हम गैस की आँच थोड़ी आस्ते करते हैं और इसे हम 5-7 मिन तक और पकाएंगे खीर अच्छे से पक रही है अब हम इसमें डालेंगे अपने ड्राइफ रूट्स सबसे पहले में डालूँगी कटा हुआ विस्ता ड्राइफ रूट्स हम डाल रहे हैं ताके ड्राइफ रूट्स भी इसके साथ पक जाएं अब हम डालेंगे बदाम यह बदाम भीगो के काट के मैंने डाले हैं अब मैं डालूँगी इसमें किसमिस हम इसे अच्छे से चला लेंगे अब हम डालेंगे इसमें आदा कप चीनी चीनी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं चीनी अच्छे से घूल चुकी है और अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ बदाम पाउडर इसे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताके इसके लंप्स नहीं बने और साथ में ही इसे चला लेंगे बदाम पाउडर डालने से खीर अच्छी गाड़ी हो जाती है आखिर में हम डालेंगे थोड़ा सा केसर केसर को मैंने पहले ही गरम दूद में डाल के रखा था केसर ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं अच्छे से चला लेंगे मखाना खीर एकदम तयार है अब इसे सर्फ करते है ये रही हमारी गर्मा गर्म मखाने की खीर एकदम तयार इसे जरूर बनाएए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉई कीजिए और विश्यू आप्डात्री ऐसी उप्वास special recipes के लिए देखते रहे स्वाद अनुसार